हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज की वर्कशीट शुरू करते हैं। ये वर्कशीट है कक्षा आठ की और वर्कशीट नंबर है उनतीस, जो कि 17 नवंबर 2021 की वर्कशीट है। और आज का विषय है बच्चों सामाजिक विज्ञान। और आज हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण, और ये इसका चौथा भाग है। तो इसमें हम समझेंगे धर्मनिरपेक्षता के बारे में। धर्मनिरपेक्ष राज्य वह होता है जिसमें राज्य अधिकृत रूप से किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में बढ़ावा नहीं देता। यानी राज्य के लिए सभी धर्म बराबर होते हैं, वो किसी एक धर्म को बड़ा या एक धर्म को छोटा या फिर एक धर्म को बढ़ावा देना और दूसरे धर्म को सप्रेस करना ऐसा नहीं करते हैं। नागरिकों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी स्वतंत्रता होती है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओं और आचरणों को समान सम्मान देती है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि सरकार की नज़रों में, हमारे देश और राज्य की नज़रों में सभी धर्म बराबर होते हैं और सरकार इन धर्म के मामले में इंटरफेरेंस नहीं करती है। अब हम इस बात को समझ सकते हैं कि कभी-कभी देश का इतिहास यह तय कर देता है कि देश का संविधान कैसा होगा। संविधान उन आदर्शों को तय करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जिन्हें हम अपने देश और अपने प्रतिनिधियों के जरिए सरकार के जरिए साकार करना चाहते हैं। यानी संविधान एक तरह से रूपरेखा तैयार कर देता है कि हमारा देश किस ढर्रे पे चलेगा, यहाँ की क्या मान्यताएं होंगी, किस चीज़ को हम बढ़ावा देंगे, किस चीज़ को हम रोकेंगे। तो ये सारी चीज़ें तय करता है कौन? हमारा संविधान। हालांकि भारतीय संविधान एक लचीला संविधान है। लचीला संविधान का मतलब होता है कि संविधान में हम समय के साथ, परिस्थितियों के साथ बदलाव कर सकते हैं। राजनीति की नई चुनौतियों को अपनाने के लिए इसमें कई संशोधन किए गए हैं। अक्सर संविधान में बड़े बदलाव का मतलब देश के मूल स्वरूप में बदलाव होता है। तो देखो, अगर हमारा संविधान लचीला संविधान है तो हम ऐसा भी हो सकता है कि संविधान में वो चीज़ें कर दें जिससे कि संविधान जिस तरीके से बनाया गया था या उसका जो उद्देश्य था शुरू में, वही पूरी तरीके से बदल दिया जाए। तो यहाँ पे संविधान बदला जा सकता है, पर संविधान को बदलने की ताकत जिनके पास है उन्हें इसका बहुत ही जिम्मेदारी से काम लेना होगा इसके साथ कि इतना ज़्यादा बदलाव ना करें कि जो उसका मूल उद्देश्य था वही ख़त्म हो जाए। अब यहाँ पे देखो, हमें तीन तस्वीरें दिखा रखी हैं। उपरोक्त तस्वीरों में 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा, यानी वो सभा जिसने संविधान को बनाया था, के विभिन्न सदस्य अपनी आखिरी बैठक में संविधान की एक प्रति पर हस्ताक्षर कर रहे हैं। बाएं से सबसे पहले वाले चित्र में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू दस्तखत कर रहे हैं। दूसरे चित्र में हम देखेंगे संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, ये अध्यक्ष ये यहाँ पे दिखाए गए हैं। और तीसरे चित्र में हम देखेंगे कि ये लोग दिखाई दे रहे हैं। कौन-कौन से? श्री जयराम दास दौलत राम खाद्य एवं कृषि मंत्री थे उस समय के। उसके बाद है राजकुमारी अमृत कौर जो कि स्वास्थ्य मंत्री थी उस समय की, डॉक्टर जॉन मथाई जो कि वित्त मंत्री थे, और सरदार वल्लभ भाई पटेल जो कि उप प्रधानमंत्री तथा गृह मंत्री थे, तथा उनके पीछे श्री जगजीवन राम यानी कि श्रम मंत्री, लेबर मिनिस्टर जिसे कहते हैं, ये सारे खड़े हैं। तो हमने देखा इस चित्र में उन सारे प्रमुख नेताओं को जिन्होंने संविधान को बनाने में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करी है। अब यहाँ पे हमें एक क्रियाकलाप दे रखा है। इन मुख्य लक्षणों के अलावा संविधान में मौलिक कर्तव्यों का भी उल्लेख किया गया है। तो हमारे संविधान में ना सिर्फ मौलिक अधिकार हैं बल्कि मौलिक कर्तव्य भी दिए हुए हैं। हालांकि जो 11 मौलिक कर्तव्य में से प्रत्येक से संबंधित रेखाचित्र तस्वीर बनाइए तथा उन पर कविताएं या गीत लिखिए और कक्षा में चर्चा कीजिए। तो आप चाहें तो हमारे क्योंकि 11 मौलिक कर्तव्य हैं तो इन कर्तव्यों से जुड़े हुए आप कोई चित्र बना सकते हैं। जैसे कि हमारा मौलिक कर्तव्य है कि हम अपने देश को साफ रखें, हम दूसरे देशों के साथ शांतिपूर्ण व्यवहार करें। तो इन चीज़ों को आप तस्वीरों के द्वारा, कुछ कविताओं के द्वारा, कुछ गीत के द्वारा या कुछ पंक्तियों के द्वारा आप दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब अब हम आते हैं यहाँ पे हमारे अभ्यास के प्रश्नों की तरफ। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित स्थितियों में किस मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है। तो हम जानते हैं हमारे छह मौलिक अधिकार होते हैं, उनमें से किस अधिकार का हनन यहाँ पे किया जा रहा है हमें वो बताना है। पहला है यहाँ पे यदि तेरह साल का एक बच्चा कालीन के कारखाने में मजदूरी करता है, तो हम जानते हैं कि चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को किसी भी कारखाने में मजदूरी कराना, श्रम कराना गैर कानूनी है। तो यहाँ पे कौन से मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार। चलिए इसको मैं लिख देती हूँ। तो पहले में जो अधिकार है वो है शोषण के विरुद्ध अधिकार, इसका उल्लंघन किया जा रहा है। दूसरा है कि यदि किसी राज्य का कोई नेता दूसरे राज्यों के लोगों को अपने राज्य में काम करने से रोकता है, तो देखो हमारे पास ये अधिकार है कि हम कहीं पे भी जाकर बस सकते हैं, कहीं पे हम जाके काम कर सकते हैं, कोई भी व्यवसाय अपना सकते हैं। तो जो बी पार्ट में जिस अधिकार का उल्लंघन हो रहा है वो है स्वतंत्रता का अधिकार, क्योंकि स्वतंत्रता के अधिकार के अंदर ही ये सारी चीज़ें आती हैं, स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, अब हम देखते हैं सी पार्ट। सी पार्ट में हमें कह रखा है कि यदि किसी जन समूह को राजस्थान में तेलुगु माध्यम का स्कूल खोलने की अनुमति नहीं दी जाती है। देखो राजस्थान में तेलुगु भाषी लोग अल्पसंख्यक मात्रा में होंगे और वो अपनी संस्कृति को बचाने के लिए कोई स्कूल खोलना चाह रहे होंगे और ऐसे में उनको रोका जा रहा है। इसका मतलब कि संस्कृति व शिक्षा संबंधी जो अधिकार हैं हमारे, उस पर रोक लगाई जा रही है। तो सी का आंसर आ जाएगा सांस्कृतिक व शैक्षणिक अधिकार, इसका उल्लंघन किया जा रहा है सी पार्ट में। अब हम देखते हैं डी पार्ट। इसमें कहा गया है कि यदि सरकार सशस्त्र बलों में कार्यरत किसी अधिकार को इसलिए पदोन्नति नहीं दे रही है क्योंकि वह अधिकारी महिला है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जेंडर के आधार पर भेदभाव किया जा रहा है। तो यहाँ पे जिस अधिकार का उल्लंघन किया जा रहा है डी पार्ट में, वो है समानता का अधिकार। समानता का अधिकार, क्योंकि कानून की नज़रों में हर एक स्त्री या पुरुष बराबर है, लेकिन अगर आप किसी को इस आधार पर रोक रहे हैं कि वो महिला है या वो पुरुष है, तो इसका मतलब आप उसके समानता के अधिकार का उल्लंघन कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो पहला प्रश्न हो गया। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। इसमें हमसे कहा है कि नीचे दिए गए बाएं कॉलम में भारतीय संविधान के मुख्य आयामों की सूची दी गई है, यानी भारतीय संविधान के जो लक्षण हैं उन्हें बताया गया है। दूसरे कॉलम में प्रत्येक आयाम के सामने लिखिए कि आपकी राय में यह आयाम क्यों महत्वपूर्ण है। तो आपको बताना है कि हमारे संविधान में संघवाद, शक्तियों का बंटवारा, मौलिक अधिकार और संसदीय शासन पद्धति को अपनाया गया है, तो इनके क्या महत्व है और ये क्यों ज़रूरी है। चलिए इनका आंसर लिखते हैं वन बाय वन। तो बच्चों यहाँ पे देखिए, सबसे पहला जो लक्षण है वो है संघवाद। संघवाद सरकार का वह रूप है जिसमें शक्ति का विभाजन आंशिक रूप से केंद्र सरकार और राज्य सरकार अथवा क्षेत्रीय सरकारों के मध्य होता है। तो हमारे देश में ये इंश्योर किया गया है कि शक्तियां राज्य सरकार के पास भी हों और केंद्र सरकार के पास भी हों, जिससे कि सभी के हितों का यहाँ पे पूरी तरीके से ध्यान रखा जा सके। दूसरा है शक्तियों का बंटवारा। तो शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए ही यह प्रावधान किया गया है कि इन सभी अंगों की शक्तियां एक दूसरे से अलग होंगी। तो हमने देखा था हमारी पिछली वर्कशीट में कि हमारी जो कार्यपालिका है, न्यायपालिका है और विधायिका है, तीनों की शक्तियां अलग-अलग विभाजित की गई हैं और हर एक जो अंग है वो दूसरे अंग की शक्तियों के दुरुपयोग को रोकता है। तो इसलिए शक्तियों का बंटवारा भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर हम इसका तीसरा हिस्सा देखें तो ये है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार देश के सभी नागरिकों को राज्य की सत्ता के मनमाने और निरंकुश इस्तेमाल से बचाते हैं। तो जो मौलिक अधिकार हमें दिए गए हैं वो हमारी रक्षा करते हैं राज्य के विरुद्ध जाकर भी, क्योंकि राज्य हमारे अगेंस्ट कुछ ऐसी चीज़ें नहीं कर सकते हैं जो हमारे लिए पूरी तरीके से गलत हो। और अंतिम है संसदीय शासन पद्धति। इसके अनुसार भारतीय जनता को बिना किसी भेदभाव के अपना प्रतिनिधि चुनने का अधिकार है। तो संसदीय शासन पद्धति में ये इंश्योर किया जाता है कि जनता अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करें और जिसे चाहें वो उसे चुन सकती है। तो ये थी आज की हमारी Social Science की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.